Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? मैं नायरा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। आज हम लोग देखिए नेगेटिव वर्ड और पॉजिटिव वर्ड, जो कि आपकी पेडागोजी में बहुत ही आपको हेल्प कराने वाला है, क्योंकि आपके हर सब्जेक्ट जैसे मान लीजिए ईवीएस हो गया, सीडीपी हो गया, और भी आपके जो सब्जेक्ट हैं जैसे हिंदी हो गया, सब में आपका पेडागोजी तो आता ही आता है और मैथ में भी, ठीक है ना। तो इस हिसाब से आप लोगों का जो पेडागोजी है, जब तक आप लोगों को पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड नहीं पता होंगे तब तक आप लोग अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो आज का जो ये वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज आप लोगों को जो जितने भी पॉजिटिव और नेगेटिव यानी नेगेटिव वर्ड होते हैं उनके बारे में यहाँ पर चर्चा होगी, ठीक है ना। तो देख लेते हैं कि सबसे पहले नेगेटिव वर्ड कौन-कौन से होते हैं और पॉजिटिव वर्ड कौन-कौन से होते हैं। तो आपका जहाँ पे मानकीकृत आ जाए, जहाँ पर मानकीकृत आ जाए वो आपका क्या हो जाता है, वो आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। फ्रेंड्स देखिए, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो देखिए, हम लोग बात कर रहे थे मानकीकृत। जहां पर भी आपका मानकीकृत आ जाए, जिस ऑप्शन में आप उसको बस मानकीकृत देखें और आप उसको कट कर दें, क्योंकि ये आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद तुलना, किसी बच्चे की तुलना करना, उसको ये आंकना, ये बताना कि उसके नंबर इतने ज़्यादा आए तुम्हारे कम आए, इस तरीके का अगर कहीं पर भी कोई भी आपको ऑप्शन मिल जाता है जिसमें तुलना हो रही हो तो वो आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद अगर कठोर की बात की जाए तो बच्चों के लिए कठोर, कठोर अनुशासन में रखना या कठोरता वाला व्यवहार करना, इस तरीके का भी ये वर्ड आपका कठोर, कठोर वर्ड भी आपका नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि बच्चों के साथ कठोर तरीके से पेश नहीं आना है, कठोरता से उसको कोई भी चीज़ नहीं सिखानी है। बच्चों को कैसे सिखानी है, बच्चों को मार्गदर्शन देकर उनमें कोई भी ऐसा वर्क नहीं करना है जो बच्चों की भलाई के अनुकूल हो। यानी कि देखिए, बच्चों को मारना नहीं है, पीटना नहीं है, आँख नहीं दिखानी, इस तरीके के ये आपके पॉजिटिव वर्ड में आ जाते हैं। इसमें भी अभी चर्चा करेंगे। उसके बाद में वैधन और अभ्यास, वेधन अभ्यास भी आप, आपका नेगेटिव में आ जाता है। उसके बाद पृथक्करण और नामांकित, ये भी आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। निष्क्रिय यानी कि पेसिव, बच्चा जहाँ पर निष्क्रिय है यानी पेसिव है वो आपका नेगेटिव हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमें कैसा बनाना है, बच्चों को हमें पॉजिटिव बनाना है, बच्चे स्वयं करके सीखें, तो आपका जो निष्क्रिय यानी पैसिव हो जाता है ये भी आपका नेगेटिव हो जाता है। उसके बाद व्याख्या या व्याख्यान, इस तरह के भी जो वर्ड आते हैं वो भी आपके नेगेटिव हो जाते हैं। दंड, सज़ा, भय, देखिए बच्चों को दंड तो देना ही नहीं है बिल्कुल भी। उसके बाद सज़ा और भय, उसमें उनको जैसे भय दिखाना कि इस तरीके से ऐसे है, इसको बच्चे को जैसे कि कोई वर्क नहीं करके लाया तो उसको डांटना है, तो इस तरह से आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि एक टीचर बच्चों के साथ क्या करता है कि उसको दंड नहीं दे सकता है। वो अगर कोई गलती करता भी है तो बच्चे को समझाया जाता है। सज़ा का कोई प्रावधान अब नहीं है, क्योंकि पहले क्या होता था, अगर बच्चे काम करके नहीं ले जाते थे तो वो बच्चे छड़ियाँ खाते थे और देखिए उन पे गुस्सा भी किया जाता था कि क्यों नहीं वर्क करके लाते हैं। तो बच्चे क्या कहते थे, जो भी मैडम या सर जो भी होते थे, तो वो मतलब ये कि हम कॉपी भूल गए, इस तरह का बच्चे जवाब दे देते थे। लेकिन अब क्या, अब वो होमवर्क इतना महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि बच्चों को करके सीखना है, बच्चे स्वयं अच्छे परिवेश में बच्चे सीखें। तो इस तरह क्या हो जाता है, दंड, सजा और भय, ये भी आपके नेगेटिव हो जाते हैं। जैसे ही आप किसी भी ऑप्शन में दंड देखें, दंड देखकर ही आप उस पर कट कर दें, वो आपका गलत हो जाता है। सजा देखकर ही आप कट कर दें और भय आप कट कर सकते हैं, ठीक है, कर सकते नहीं, कर ही दीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद पॉजिटिव वर्ड देखते हैं। देखिए लचीला, जहाँ पे लचीलापन है, बच्चों को आप पढ़ा रहे हैं उसमें लचीलापन है तो ये आपका पॉजिटिव हो जाता है। उसके बाद समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं, बिना भेदभाव के बच्चा किसी भी तबके का हो, अमीर तबके का हो, गरीब तबके का हो, उसमें कोई भी परेशानी हो, कोई भी समस्या हो, लेकिन सब कुछ भूल के, जात पात हर चीज़ को भूल के एक ही छत के नीचे एक जैसी शिक्षा देना समावेशी शिक्षा कहलाता है। तो ये आपका वर्ड कैसा हो जाता है, ये आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद बाल केंद्रित, जी हाँ, बाल केंद्रित शिक्षा आपकी पॉजिटिव हो जाती है, क्योंकि अब शिक्षक केंद्रित या पुस्तक केंद्रित शिक्षा नहीं है, आपकी बाल केंद्रित शिक्षा है, इसलिए ये भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। सक्रिय, जहाँ पे बच्चे एक्टिव हैं, बच्चे खुद करके कुछ सीख रहे हैं, तो ये आपका कौन सा वर्ड हो जाता है, क्योंकि बच्चे करके सीख रहे हैं, मतलब ये आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद अर्थपूर्ण अधिगम, तो अर्थपूर्ण अधिगम भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। संरचनावाद और स्वयं पहल अन्वेषण और समालोचनात्मक चिंतन, ये आपके पॉजिटिव वर्ड हो जाते हैं। नेक्स्ट बढ़ते हैं।
देखिए आपका नेगेटिव वर्ड पहले देख लेते हैं। नेगेटिव वर्ड कौन सा है? प्रतिस्पर्धा। प्रतिस्पर्धा आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। और मानक, जहाँ पे मानक देखें आप उसको देखते ही आप कट कर दें, क्योंकि मानक आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। सहानुभूति, सहानुभूति ऐसे तो आपको लग रहा है कि सहानुभूति पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन नहीं, ये आपका नेगेटिव वर्ड है। सहानुभूति मतलब सिंपैथी। तो बच्चों को आप देखेंगे अगर वो विकलांग है या इस तरीके से, अरे ये तो विकलांग है बेचारा क्या कर पाएगा, ऐसा नहीं है। बच्चों को हमको सिखाना है, बच्चों को आत्मनिर्भर बनाना है, जो बच्चे आगे चल के वो भावी नागरिक बन सकें, ठीक है ना। तो उनको हमें सहानुभूति नहीं दिखाना है, तो और क्या हमें दिखाना है? समानुभूति यानी एम्पैथी दिखानी है। उसके बाद रटना, याद करना, स्मरण, ये आपके क्या हो जाते हैं? नेगेटिव वर्ड हो, हो जाते हैं। बच्चों को रटवाना नहीं है, जैसे कि टेबल दे दिए, मतलब पहाड़े दे दिए कि इनको याद करो बैठ के, या क्वेश्चन आंसर दे दिए याद करो इनको बैठ के। तो इस तरीके से कोई चीज़ रटना, याद कराना और स्मरण करना नहीं है। बच्चे करके सीखते हैं, समझ के सीखते हैं अपने परिवेश में अच्छे से, तो बच्चे अच्छे से सीख पाते हैं। इसलिए रटना, याद करना और स्मरण करना ये आपका नेगेटिव हो जाता है। उसके बाद पुस्तक केंद्रित और शिक्षक केंद्रित, ये भी आपका नेगेटिव हो जाता है। मतलब ये है कि पुस्तक है, लेकिन ये नहीं कि बच्चा जैसे ही गया उसको पुस्तक से ज्ञान देने लगे, इसमें ये छपा है इसको ये पढ़ लो, ऐसा नहीं है। बच्चों को समझाना है, बच्चों के अकॉर्डिंग चलना है, ठीक है ना। तो आपका क्या हो जाता है, पुस्तक केंद्रित आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। और शिक्षक केंद्रित, शिक्षक क्या है, शिक्षक ये नहीं है कि बच्चा कोई आ, कोई क्वेश्चन नहीं कर पा रहा है तो बच्चा उसका यानी शिक्षक उसका तुरंत हल बता दे कि इसका ये आंसर हो गया, जाओ बैठो जाके अपनी जगह पे, ऐसा कुछ भी नहीं है। शिक्षक को क्या करना है, अगर बच्चे को मान लीजिए कोई सवाल नहीं आ रहा है, मान लीजिए वो मैथ का क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है और उसको ये नहीं पता है कि इसको किस ढंग से हमको सॉल्व करना है, अब वो टीचर के पास गया तो टीचर उसको ये नहीं है कि ये दो और दो चार हो जाते हैं, ऐसा नहीं है उसको चार लिख दिया और बिठा दिया। उसको ये समझाना है ये दो और दो हैं और जो ये निशान लगा है ये प्लस का यानी कि जोड़ का निशान है, इसको देखकर आपको जोड़ना है। उसके बाद उसकी उंगलियां, जैसे मान लीजिए दो और दो हैं तो दो उसको काउंट करेंगे, फिर दो इसको, कि दोनों को जोड़ देना है, फिर एक दो तीन चार ऐसे करके उसको समझाना है। फिर बच्चे से पूछना है आप कितने हुए, तो बच्चा खुद बताएगा कि अब ये चार हुए। तो बच्चे की देखिए समझ में आ गया। तो बच्चे को क्या है, समझाना है, ना कि उसको अगर कोई क्वेश्चन करे तो उसको डांट के बिठा देना है, और ना ऐसा है कि उसको आप तुरंत उसका आंसर दे दें। उसको बीच में रखना है कि बच्चा करके खुद सीखे। आपको क्या काम करना है, आपको मार्गदर्शक का काम करना है, यानी जो शिक्षक होता है उसको मार्गदर्श दर्शक कहा गया है, क्योंकि वो रास्ता तो बताता है लेकिन बच्चा खुद उस रास्ते पर चलना सीखता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपका जो पुस्तक केंद्रित हो जाता है और शिक्षक केंद्रित हो जाता है, ये आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद असंदर्भित और गैर संदर्भित, जहाँ पे आप असंदर्भित और गैर संदर्भित देखें तो उसको कट कर दें, क्योंकि ये भी आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद हतोत्साहित, निरुत्साहित, ये भी आपके वर्ड नेगेटिव हो जाते हैं। कलन विधि, एल्गोरिदम और समेटिव मूल्यांकन, उपेक्षा यानी इग्नोर, क्योंकि हमें क्या करना है, बच्चे को इग्नोर नहीं करना है। बच्चे को क्या करना है, अगर वो कोई क्वेश्चन कर रहा है तो आप उसको समझें कि आखिर बच्चा पूछ हमसे क्या रहा है, वो कहना क्या चाहता है, तो उसको वो अपनी मातृभाषा में बात कर रहा है, तो ये नहीं है कि बच्चे को कह दें अच्छा तुम जब ये भाषा सीख जाना तो हमारे पास आ जाना या हमसे इस भाषा में बात किया करो, ऐसा कुछ भी नहीं है। बच्चे को इग्नोर आपको किसी हाल में नहीं करना है, वो किसी भी स्थिति में है उसको आपको इग्नोर नहीं करना है। वो आपसे क्वेश्चंस कर रहा है तो आपको उसके आंसर देना है, वो आपसे बात कर रहा है, वो आपसे किस तरह से बात कर रहा है वो भी आपको सब कुछ आप ही को देखना है, क्योंकि बच्चा क्या है, बच्चा सर्वे सर्वा है, बच्चे को ही मानकर शिक्षा देनी है। ये नहीं है कि पहले क्या था कि अध्यापक सर्वे सर्वा होता था, अध्यापक जैसा कहता था बच्चों को वैसा करना होता था, लेकिन अब ये है कि बच्चे जैसा चाहें वैसा अध्यापक को करना होता है। तो बच्चे को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं आप कर सकते, यानी कि बच्चे की उपेक्षा नहीं कर सकते, तो ये भी आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद आ जाते हैं, देखते हैं पॉजिटिव वर्ड में देख लेते हैं। समानुभूति, आपका समानुभूति क्या हो जाता है, आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। समझाना, बच्चे को आप समझाएं, सिखाएं कोई चीज़, तो देखिए समझाना आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। ज्ञान का निर्माण, तो ये आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। बाल केंद्रित, जैसा कि अभी देखिए चर्चा कर चुके हैं कि बच्चे को पुस्तक यानी पुस-, शिक्षा पुस्तक केंद्रित और शिक्षक केंद्रित नहीं है। शिक्षा कैसी है, बाल केंद्रित है, बच्चों के अकॉर्डिंग ही जैसा बच्चे चाहते हैं बच्चे को ही सब कुछ मानकर ही शिक्षा देनी है, उसकी भलाई के लिए वर्क करना है। जैसे बच्चे को मैं बार-बार बता रही हूँ कि बच्चों को डांटना नहीं है, मारना नहीं है, सज़ा नहीं देनी है। वो कितने भी आपसे सवाल करें, आप उनसे ये नहीं कह सकते कि चुपचाप बैठ जाओ, मुझसे सवाल ना करो, क्योंकि बच्चे आपसे सवाल करेंगे, वो ऊट पटांग भी सवाल करेंगे। ऐसा नहीं है कि बच्चे एकदम से, अ, एक, मतलब एकदम करेक्ट ही सवाल ऐसे करेंगे जो आपको अच्छे लगे। आपको देखो अच्छे लगे सवाल या ना अच्छे लगे, बच्चे तो सवाल करेंगे और उसे आपका बच्चों को आप यानी कि आपको जवाब देना होगा बच्चों के सवालों का, ठीक है ना।
तो इस तरह से क्या हुआ कि जो अध्यापक हैं, जो टीचर हैं, तो उन्हें क्या, वो मार्गदर्शक हैं। तो जब मार्गदर्शक है तो बच्चों की प्रॉब्लम तो वो सॉल्व करेंगे ही, और बच्चों को अच्छे परिवेश में, अच्छे वातावरण में उन्हें शिक्षा देनी है। तो शिक्षा कैसी है? बाल केंद्रित और संदर्भित आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। प्रोत्साहित, बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। प्रोत्साहित कैसे करना चाहिए कि देखिए, पहली बात तो अगर आप इनाम देते हैं, ठीक है ना, तो ये आपका जो पुरस्कार की विधि है, ये प्रोत्साहित करने की ये अच्छी विधि नहीं मानी जाती, क्योंकि कभी-कभी आप बच्चों को अगर पुरस्कार देते हैं तो, तो वो अच्छी विधि हो गई, लेकिन आप हर क्वेश्चन के बाद उसको शाबाशी देते हैं या हर जैसे जिस रोज़ के क्लास में आप उसको कोई गिफ्ट देते हैं कि या आपने तुमने ये सबसे पहले वर्क किया इस तरीके से, तो बच्चा एक दिन, दो दिन, तीन दिन करेगा, फिर उसको वो नीरसता लगने लगती है। तो इसलिए क्या होता है कि आपको उसको पुरस्कार नहीं देना है। आपको कभी-कभी, हाँ, जैसे कि कभी-कभी हो गया कि हाँ बच्चे ने अच्छा वर्क किया है तो उसको शाबाशी दे दें। तो कहने का मतलब ये है उसको प्रोत्साहित करना चाहिए, लेकिन पुरस्कार रोज़ देकर प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। समता और समानता, ये आपके दोनों वर्ड क्या हो जाते हैं, ये आपके पॉजिटिव हो जाते हैं। लेकिन जहाँ पर समता और समानता दोनों वर्ड हो तो आपको वरीयता किसको देनी है, आपको समता को वरीयता देनी है। क्योंकि अब आप ये कहेंगे कि समता और समानता दोनों पॉजिटिव वर्ड है, फिर हम समता को क्यों वरीयता देंगे? तो जी हाँ, आपको समता को वरीयता देनी है समानता के अपेक्षा। और अगर जहाँ पे समता नहीं होता है और समानता होता है तब वो आपका, क्योंकि समानता भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। I hope आप लोग अच्छे से समझ रहे होंगे। और संवेदनशील, ये भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। संरचनात्मक आंकलन, ये भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, देखिए आपका उपेक्षा हो गया। फिर अधिविन्यास यानी कारभार, तो अधिविन्यास तो कारभार, बच्चों को कारभार नहीं देना है कि इतना ढेर सारा होमवर्क दे दिया और बच्चों से बोले ये घर से करके लाना, और इस जैसे ही विद्यालय में आए उनका होमवर्क चेक करने लगे। आपको ये नहीं पता है कि घर में इसका होमवर्क किसने करके दिया है, क्योंकि जब आप ज़्यादा वर्क देंगे तो घर में क्या होगा, उनके भाई बहन मम्मी पापा वर्क करके देंगे, क्योंकि जानते हैं कि बच्चों को कल स्कूल भी भेजना है और बच्चों को अध्यापक के सामने जाना है, ठीक है ना, तो वर्क तो करके दे देंगे। लेकिन बच्चा उसमें क्या सीखा, आपने इतना सारा वर्क दे दिया, बच्चों को तो कुछ भी नहीं पता है आखिर ये वर्क होता क्या है। तो होमवर्क देना इतना ज़रूरी नहीं होता है जितना बच्चों को समझा के उसको अच्छे वातावरण में अच्छा माहौल देकर बच्चों को अगर समझाया जाए तो बच्चों की जो समझ में चीज़ें आती हैं वो बहुत ही अच्छे से आती हैं, ना कि कारभार उस बस्ते का बोझ लाद दिया, बहुत सारी किताबें बच्चों को दे दी और क्या हुआ, बहुत सारा वर्क कि हाँ भाई अध्यापिका जी अध्यापक जी बहुत अच्छे हैं, रोज़ वर्क देते हैं, और बच्चे को पढ़ना और लिखना कुछ भी नहीं आया, उसको ये भी नहीं पता है कि हमारे हम क्या सीखने आए हैं और हमको क्या सीखना चाहिए और कैसे सीखना चाहिए, बच्चे को कुछ भी नहीं पता है, मगर वर्क इतना करेंगे कि दो चार कॉपियाँ भर देंगे। तो ये आपका क्या हो जाता है, ये आपका नेगेटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद पॉजिटिव वर्ड देख लेते हैं। देखिए संरचनात्मक आंकलन हो गया, ये आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। त्रुटि और भ्रांतियाँ, अब आप कहेंगे कि त्रुटि और भ्रांतियाँ ये आपके पॉजिटिव कैसे हो गए? जी हाँ, क्योंकि त्रुटि बच्चा गलती करके ही सीखता है, क्योंकि ऐसा कोई भी मनुष्य नहीं है जो गलती ना करे, और गलती करने के बाद ही मनुष्य सीखता है। तो जब मनुष्य जीवन भर गलती करता है और गलती करके सीखता है, तो जो बच्चे हैं तो वो गलती क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि जब गलती करेंगे उसके बाद ही उसमें सुधार करेंगे, और जब सुधार करेंगे तभी बच्चे अच्छे से सीख पाएंगे, क्योंकि उनको ये भी पता होगा कि हम ऐसा करेंगे तो ये गलत हो जाएगा, और हम इस तरीके से, अब जैसे कि कोई चीज़ है, मान लीजिए आप कोई वर्क कर रहे हैं और उसमें आपको बार-बार असफलता मिल रही है, तो आप क्या सोचोगे? आप यही तो सोचोगे ना कि हम इस तरीके से वर्क कर रहे हैं इसलिए हमको असफलता मिल गई। आपको सफलता नहीं मिली, लेकिन असफलता का आपने कारण तो जान लिया, ठीक है ना, क्योंकि असफलता का कारण जब आपने जाना तो उस कारण को आपने ख़त्म किया, फिर उसके बाद आपको क्या हुआ, फिर जब आपने उस कारण को ख़त्म किया तो आपको सफलता मिल गई। तो इसलिए जो गलती होती है वो हमें आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती है। हम गलती करके ही आगे बढ़ पाते हैं और सीख पाते हैं, और ये भी सीख जाते हैं कि जो हमने गलती की है अब वो आइंदा ना करें, इससे हमको ये चीज़ ऐसा सबक मिलता है, ठीक है ना। तो गलती करना भी क्या हो जाता है, आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। और भ्रांतियाँ, जब बच्चे में भ्रांतियाँ होंगी कि ये चीज़ है इस तरीके से ऐसे है तो कैसे है, ये क्यों है, तो जब क्यों और कैसे और कहाँ इन ये वर्ड बच्चे अपने माइंड में लाते हैं तो मतलब क्या हुआ, वो एक्टिव हैं, बच्चे एक्टिविटी कर रहे हैं, कुछ सीखने की उनमें ललक है, तो जो भ्रांतियाँ होती हैं तो वो भी आपकी पॉजिटिव हो जाती हैं। उसके बाद अवसर यानी अपॉर्चुनिटी, तो अवसर भी यानी बच्चों को अवसर देना चाहिए, वो करके खुद से सीखें, तो ये भी आपका पॉजिटिव वर्ड हो जाता है। उसके बाद रचनावाद हो जाता है और आपका संवेग, तो आपका इस तरीके से ये आपके पॉजिटिव वर्ड हो जाते हैं। तो इस इस तरह से हम लोगों ने नेगेटिव और पॉजिटिव वर्ड पढ़ लिए। एक बार हम और से रिपीट कर लेते हैं, देख लेते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड कौन-कौन से। तो सबसे पहले नेगेटिव वर्ड देखते हैं, मानकीकृत, तुलना, कठोर, वेधन और अभ्यास, पृथक्करण और नामांकित, निष्क्रिय, व्याख्या व्याख्यान, दंड सजा भय, प्रतिस्पर्धा, मानक, सहानुभूति, रटना याद करना, स्मरण, पुस्तक केंद्रित, शिक्षक केंद्रित, असंदर्भित, गैर संदर्भित, हतोत्साहित, निरुत्साहित, कलन विधि, समेटिव मूल्यांकन, उपेक्षा, अधिविन्यास, कारभार। ये आपके हो जाते हैं नेगेटिव वर्ड। अब देख लेते हैं पॉजिटिव वर्ड आपका लचीला, समावेशी, बाल केंद्रित, सक्रिय यानी एक्टिव, अर्थपूर्ण अधिगम, संरचनावाद, स्वयं पहल अन्वेषण, समालोचनात्मक चिंतन, सहानुभूति और समझना यानी समझना, समझाना, ज्ञान का निर्माण, बाल केंद्रित, संदर्भित, प्रोत्साहित, समता, समानता, संवेदनशील, संरचनात्मक आंकलन, त्रुटि, भ्रांतियां, अवसर, रचनावाद और संवेग, ये आपके पॉजिटिव हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। आप लोगों के जो ये आप लोगों ने ये जो वर्ड पढ़े हैं यानी पॉजिटिव और नेगेटिव वर्ड, ये आपके एग्जाम में आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प कराने वाले हैं। सो फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को अगर जैसे एक बार कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो आप दोबारा वीडियो देख लें, तो चीज़ें आप लोगों के माइंड में सेट हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक को लेकर। फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ आप तक पहुंच सकें। Thank you.